नमस्कार, मैं Bharti jha और आप देख रहे हैं fact India sports. Team India के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक virat kohli और उनकी पत्नी anushka sharma, जो कि एक अभिनेत्री है, दोनों के घर में एक बार फिर से खुशियां आने वाली है। जी हाँ, सही सुना आपने, यह खूबसूरत कपल अब तीन से चार होने जा रहे हैं। आसान शब्दों में बताएं तो virat kohli दूसरी बार पिता बनने जा रहे हैं। इस खबर की पुष्टि हम नहीं बल्कि हिंदुस्तान टाइम्स ने की है। इस खूबसूरत कपल ने कई साल तक एक दूसरे को डेट करने के बाद साल 2017 में शादी की थी और साल 2021 में उनके घर एक खूबसूरत परी ने जन्म लिया और उन्होंने अपनी बेटी का नाम वामिका कोहली रखा है। कई मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार मशहूर अभिनेत्री और क्रिकेटर virat kohli की पत्नी anushka sharma एक बार फिर से मां बनने वाली हैं। हालांकि इस कपल ने अभी तक आधिकारिक तौर पर इस खबर की पुष्टि नहीं की है, लेकिन उम्मीद की जा रही है जल्द ही किसी बड़े अवसर पर यह कपल अपने फैंस के साथ खुशखबरी साझा कर सकते हैं। कुछ लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि 5 नवंबर को अपने जन्मदिन के दिन virat kohli इस खबर को साझा कर सकते हैं। अभिनेत्री anushka sharma लंबे समय के अंतराल से लाइमलाइट से दूर चल रही हैं। हाल ही में anushka sharma और virat kohli को एक मैटरनिटी क्लिनिक में जाते हुए देखा गया था और उन्हें पैप्स के स्पॉट भी किया, लेकिन इस कपल ने अपील की थी कि इन फोटोज को कहीं पर शेयर ना करें। anushka sharma को लंबे समय से किसी फिल्म में भी नहीं देखा गया और इसके अलावा भी उन्हें किसी cricket मैदान में भी नहीं देखा जा रहा है। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान virat kohli इन दिनों टीम इंडिया के साथ वर्ल्ड कप की तैयारी कर रहे हैं और वर्ल्ड कप से ठीक पहले उनकी फॉर्म भी सुधर गई है। टीम इंडिया को 5 अक्टूबर से वर्ल्ड कप में भाग लेना है और टीम इंडिया की डोर virat kohli की बल्ले से जुड़ी हुई है। अगर इस टूर्नामेंट में virat kohli का बल्ला चलता है तो टीम इंडिया वर्ल्ड कप को अपने नाम कर सकती है। कई फैंस तो अब यहाँ तक कह रहे हैं कि virat kohli अपने घर आने वाले नन्हे मेहमान को वर्ल्ड कप का तोहफा दे सकते हैं। और भी sports से जुड़ी अपडेट के लिए देखते रहिए fact India sports.